नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। डॉक्टर्स इन तरीकों से आपका वजन जल्दी से जल्दी कम कर देते हैं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को कुछ तरीके बताऊंगा जिनका इस्तेमाल डॉक्टर आप लोगों को हमेशा बताते हैं और वो आप लोगों को गाइड भी करते हैं एक तरीकों का, इन तरीकों को कैसे आजमाना है आप लोगों को। और मैं उन तरीकों को लेकर आया हूं क्योंकि मैंने बहुत सी बुक्स जो है वो इन पर रीड किया है, तो मैं आप लोगों को शेयर करना चाहता हूँ। पहला है, एक जगह लंबे समय तक बैठे रहने से वजन बढ़ता है। इसके पीछे का क्या लॉजिक है वो मैं पूरा डिटेल में आप लोगों को बता चुका हूँ कि मेटाबॉलिज्म जो है वो स्लो होने लगता है। आप लोगों के शरीर को ऊर्जा की ज़रूरत नहीं होती तो मेटाबॉलिज्म जो है वो स्लो होने लगता है। आप लोगों के शरीर को लगता है कि उसे एनर्जी की ज़रूरत नहीं है तो उसे फैट में ही क्यों नहीं कन्वर्ट किया जाए, तो जो भी आप लोग खाते हैं वो उसको फैट में स्टोर करता जाता है। दूसरा ये है कि सबसे बड़ी बात जो आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग जो हैं जब ट्रांस फैट्स युक्त भोजन को खाते हैं और लंबे समय तक एक जगह बैठे रहते हैं तो उन्हें नमक ज़्यादा अच्छा लगने लगता है, प्रोसेस्ड फूड्स ज़्यादा अच्छे लगने लगते हैं, रिफाइंड फ्लावर्स ज़्यादा अच्छे लगने लगते हैं बजाय आटे के। अगर उन्हें कोई चटपटा जो सामान दिख जाता है तो उनमें उनकी जीभ जो है वो लपलपा जाती है, तो डेफिनेटली आप लोगों का वज़न जो है वो बढ़ने लगता है। आप लोगों को खुद सोचना होगा कि आप लोगों को वज़न कम करना है या नहीं। दूसरा है, अधिक कार्बोहाइड्रेट वाले भोज्य पदार्थों का इस्तेमाल करने से भी वज़न बढ़ने लगता है। बहुत ऐसे खाद्य पदार्थ होते हैं जो सिर्फ एनर्जी देते हैं, आप लोगों के पोषक तत्वों से भरपूर नहीं होते हैं, फिर भी आप लोग जो हैं उन्हें इस्तेमाल करते हैं एनर्जी के रूप में। अगर आप लोग पोषक तत्व युक्त आहार नहीं लेंगे तो आप लोगों के बॉडी को हमेशा ही उन चीज़ों की ज़रूरत होगी जो कि उनको अंगों को मिलने चाहिए। लेकिन आप लोग कार्ब्स ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो आप लोगों की भूख जो है वो ज़्यादा बढ़ने लग जाएगी और कार्ब्स के अंदर जो है शुगर ज़्यादा होती है तो डेफिनेटली आप लोगों का फैट जो है वो ज़्यादा बनता है, क्योंकि आप लोगों के शरीर को ज़रूरत नहीं है उतनी एनर्जी की, लेकिन आप लोग ज़्यादा मात्रा में कार्ब्स लेने की वजह से वो जितनी भी एनर्जी है वो फैट में तब्दील हो जाती है। तीसरा है, अधिक सोडियम युक्त भोज्य पदार्थों के इस्तेमाल से भी वजन बढ़ने लगता है। पिज़्ज़ा, बर्गर, फ्रेंच फ्राइज़, ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे आप लोगों का वज़न बढ़ता है और वज़न बढ़ने के बाद में आप लोगों को ये चीज़ें ज़्यादा पसंद होने लगती हैं। जबकि मैं ये कहता हूँ कि अगर आप लोग इनको छोड़ देते हैं तो ही आप लोगों का बहुत सारा वज़न जो है वो नॉर्मल होने लग जाता है, लेकिन आप लोग इनको छोड़ते नहीं हैं, अधिक सोडियम युक्त यानी कि नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, चटपटा भोजन ज़्यादा खाते हैं, ट्रांसफैट में या बेकार तेल में तली हुई चीज़ों को ज़्यादा खाते हैं, तो वो आप लोगों का वज़न बढ़ाती ही है। मैं कहता हूँ कि अगर आप लोग वेजिटेबल्स को उबाल कर खाते हैं और आप लोग अगर जूस पर ज़्यादा डिपेंड्स रहते हैं तो आप लोगों का वज़न वैसे ही कम होने लग जाएगा। आप लोगों को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप लोग ऐसे भोज्य पदार्थों का इस्तेमाल करेंगे तो आप लोगों को ब्लॉटिंग होगा, गैस की समस्या होगी, एसिडिटी होगी, अम्लपित्त होगा, बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं आप लोगों को फेस करनी पड़ सकती हैं।
नंबर फोर है ट्रांसफैट के इस्तेमाल से भी वजन बढ़ने लगता है। तो डॉक्टर्स इनको हमेशा आप लोगों के लिए कहेगा कि आप लोगों को ऐसे भोज्य पदार्थ को छोड़ना ही होगा, चाट पकौड़े आप लोगों को छोड़ने होंगे, क्योंकि चटपटे भोजन जो हैं आप लोगों की एनर्जी यानी कि पित्त को बढ़ाते हैं और पित्त अगर बढ़ता है तो आप लोगों का पीएच लेवल जो है वो गड़बड़ा जाता है, जिससे आप लोगों का डाइजेशन सिस्टम जो है वो भी गड़बड़ा जाता है। पेट में गैस होने लगती है, पेट का आफरा बनने लगता है, आप लोगों को भूख ज़्यादा लगने लगती है और ऐसे भोज्य पदार्थ आप लोगों के लिए ज़रूरत भी नहीं होती, आप लोगों के अंगों के लिए ज़रूरत भी नहीं होती, लेकिन आप लोगों को सिर्फ यही अच्छा लगता है। तो डेफिनेटली आप लोग इस बात को भी समझेंगे। अन्य रोगों के कारण चल रही दवाइयों से भी आप लोगों का वजन बढ़ सकता है, तो अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें कि आप लोग कौन सी दवाइयाँ ले रहे हैं जिसकी वजह से वेट गेन तो नहीं होगा ना। अगर आप लोग ये बात नहीं पूछते हैं तो आप लोग बहुत ज़्यादा लॉस में जा रहे हैं। तो डेफिनेटली आप लोगों को इस बात को समझना होगा कि जो मल्टीविटामिन्स टैबलेट्स हैं वो भी आप लोगों का वेट बढ़ा सकती हैं, या अन्य रोग के कारण आप लोगों के अगर टैबलेट्स चल रही हैं तो एक बार उन्हें भी आप लोगों को देखना होगा। सिक्स नंबर पे है तनाव के कारण भी वजन बढ़ने लगता है। तो आ, आप लोगों को अगर स्ट्रेस आप लोग जितना कम लेंगे लेप्टिन हार्मोन उतना ही बढ़ने लग जाएगा। आप लोगों ने खुद ने ही सोचा होगा कि जब आप लोग नींद लेते हैं, अच्छी नींद लेते हैं, तो आप लोगों का शरीर जो है वो रिकवरी मोड में रहता है, तो उससे आप लोगों का लेप्टिन हार्मोन इंक्रीज होने लगता है, आप लोगों को भूख कम लगने लगती है और तनाव जो है वो रिड्यूस होने लगता है। योगासन करने से तनाव रिड्यूस होता है। तो अगर आप लोग तनाव लेते हैं तो कोर्टिसोल बढ़ता है और कोर्टिसोल बढ़ने के कारण आप लोगों का सोडियम लेवल जो है वो बढ़ने, वो ये कह सकते हैं कि कम होने लगता है और आप लोगों के शरीर को सोडियम की ज़रूरत होती है, तो आप लोगों को चटपटे पदार्थ जो है वो ज़्यादा अच्छे लगने लगते हैं। तो अगर तनाव बढ़ेगा तो डेफिनेटली आप लोगों के जो हार्मोन्स है वो भी गड़बड़ा जाएंगे। आप लोगों को कभी भी ये समझ में नहीं आएगा कि आप लोगों के शरीर को समझ में नहीं आएगा कि उसे भूख की ज़रूरत है या नहीं है, तो उसमें वज़न घटने भी लगता है तो वज़न बढ़ने भी लगता है और सडनली वो घटने और बढ़ने लगता है तो आप लोगों के शरीर के लिए हानिकारक है। तो तनाव अगर आप लोग लेते हैं तो उसे बंद कर दीजिए। थायराइड रोग में भी वज़न बढ़ने लगता है, तो थायराइड रोग में अगर वज़न बढ़ता है तो आप लोगों को थायराइड रोग को ठीक करना होगा बजाय वज़न के, क्योंकि ये आप लोगों के मेटाबॉलिज्म को प्रभावित करता है। तो बहुत सारे लोग जो हैं थायराइड में वज़न जो है कम करने लग जाते हैं, जबकि थायराइड को अगर आप लोग ठीक कर लेते हैं तो वज़न अपने आप ही कम होने लग जाता है। तो क्रसीफेरियस वेजिटेबल्स जो है उनको मत खाइए, जबकि होता ये है कि क्रसीफेरियस वेजिटेबल्स को खाने से आप लोगों का जो वज़न है वो क्या होता है कि वो घटने लगता है, लेकिन थायराइड में जस्ट उल्टा है। अगर आप लोग क्रसीफेरियस वेजिटेबल्स को खाते हैं तो थायराइड ग्लैंड पे ज़्यादा असर डलता है, जिससे हाइपोथायरॉयडिज्म की जो समस्या है वो ज़्यादा बनने लग जाती है। तो इस बात को समझना ज़रूरी है। अगर आप लोगों ने आप लोगों को थायराइड है तो आप लोगों को क्रसीफेरियस वेजिटेबल्स जो है या ब्रासिका फैमिली जिसको हम लोग बोलते हैं उसको आप लोगों को छोड़ना होगा। ऐसे फूड्स जो कि थायराइड जो टिश्यूज़ हैं उनको ख़राब करते हैं, उनको आप लोगों को सुधारना होगा। तो फूड्स ही जीवन है, अगर आप लोग अच्छा खाते हैं तो अच्छा पाते हैं। एक्सरसाइज के अभाव में मोटापा बढ़ने लगता है। अगर आप लोग जितना खाते हैं उसके अभाव, अगर उसमें आप लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं, उतना बर्नआउट नहीं करते हैं, तो आप लोगों का वेट जो है वो बढ़ने लगता है। आप लोगों पे एब्डोमिनल फैट है, विसरल फैट है, सबकंटेनियस फैट है, ये जमने लगता है। एडिपोज टिश्यूज़ जो है वो जमने लगते हैं, सेल्यूलाइट बढ़ने लगता है। तो ये डिफरेंट टाइप्स में जो फैट होता है, बॉडी फैट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में बढ़ने लगता है। तो इस बात को आप लोगों को समझना होगा कि त्वचा की भी इलास्टिसिटी ख़राब होने लगती है एक आ, समय के बाद, यानी कि 30 साल के बाद तो कम से कम आप लोगों को एक्सरसाइज जो है वो शुरू कर देनी चाहिए, ताकि आप लोगों का मेटाबॉलिज्म जो है वो उसी स्टेट में रहे और आप लोगों का मोटापा घटता रहे। अल्कोहल अगर आप लोग अधिक इस्तेमाल में लेते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों को छोड़ना होगा। अल्कोहल के इस्तेमाल से आप लोगों की भूख जो है वो ज़्यादा बढ़ने लगती है, आप लोगों के शरीर को कभी समझ में नहीं आता क्योंकि ये दिमाग पर असर डालता है। और अगर दिमाग आप लोगों का सही नहीं रहा तो आप लोग पता नहीं कितनी कैलोरी जो है वो इनटेक कर जाते हैं, जिससे आप लोगों का मोटापा बढ़ने लगता है। तो अल्कोहल सबसे बड़ा कारण है आप लोगों के मोटापा बढ़ाने का। हाँ, दसवां है, भोजन को जल्दी जल्दी खाने में भी मोटापा बढ़ने लगता है। ऐसा होता है कि जब आप लोग खाना खाते हैं तो आप लोग जल्दी जल्दी नहीं खाएं, क्योंकि जल्दी शैतान का घर होता है, आप लोगों को पता है। तो जो भी काम करें वो हल्के आराम से करें और कम से कम आप लोग जल्दी नहीं खाएं, क्योंकि जल्दी खाने से आप लोगों का जो डाइजेशन सिस्टम है वो ख़राब होता है। क्योंकि एसोफेगस नली में अगर जल्दी जल्दी कुछ खाना चला जाता है तो उसको आप लोगों के डाइजेशन सिस्टम को उसे पचाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो भगवान ने आप लोगों को बत्तीस दांत दिए हैं, तो प्लीज़ उसमें बत्तीस दांतों का यूज़ कीजिए और बत्तीस बार अपने खाने को चबाइए। उसके बाद में आप लोग लार के एंजाइम्स जो हैं वो खाने को पचाने का काम करेंगे। पेट में भी जो एंजाइम्स हैं वो भी आसानी से उस खाने को पचा सकते हैं। अगर आप लोगों ने जल्दी जल्दी खाया तो पेट के एंजाइम्स जो हैं वो आप लोगों के खाने को तोड़ नहीं पाएंगे, ब्लड उसका सही तरीके से बना नहीं पाएंगे। तो डेफिनेटली इस बात को आप लोगों को समझना होगा कि जल्दी किसी में भी ना करें। ग्यारहवा है, वाहनों के अधिक इस्तेमाल से भी वज़न बढ़ने लगता है। तो अगर आप लोग ज़्यादा वाहनों का इस्तेमाल करते हैं, कार का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, स्कूटी है, स्कूटर है या मोटर बाइक है, इसका अगर आप लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और पैदल बिल्कुल भी नहीं चलते हैं, तो डेफिनेटली आप लोगों को भी दिखता है कि आप लोगों का वज़न बढ़ने लग गया है। आप लोगों की जो हिप्स की जो चर्बी है वो बढ़ने लगती है। इस बात को समझना ज़रूरी है कि इलास्टिसिटी होती है शरीर की, त्वचा की इलास्टिसिटी बढ़ने लगती है फैट के साथ साथ, तो उसको आप लोग कैसे कम करेंगे, इस बात को आप लोगों को समझना ज़रूरी है। वो बहुत धीरे धीरे कम होती है उसके बढ़ने के बाद में, तो वज़न एक रात में कम नहीं होगा, आप लोगों को ये भी समझना है। तो वाहनों का इस्तेमाल बिल्कुल बंद करें, या अगर आप लोगों ने वाहनों का इस्तेमाल किया है तो प्लीज़ दूरी पर अगर वाहन का इस्तेमाल करते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर कम दूरी है तो प्लीज़ उसे बंद कीजिए और पैदल चलिए ताकि आप लोग जो हैं थोड़ा बहुत कैलोरी जो है वो बर्न कर सकें। बारहवां है, गलत डाइटिंग से भी मोटापा बढ़ने लगता है। बहुत बार ऐसा होता है कि लोग सुबह का खाना छोड़ देते हैं और शाम को भरपेट खा लेते हैं, जिससे आप लोगों का मोटापा बढ़ने लगता है। इंटरमिटेंट फास्टिंग अलग होता है, लेकिन गलत डाइटिंग अलग होती है। तो अगर आप लोग गलत डाइटिंग का शिकार हैं तो प्लीज़ उसे बंद कीजिए और एक सही डाइटिंग का इस्तेमाल कीजिए, एक अच्छे Weight Loss प्लान का इस्तेमाल कीजिए या डाइट प्लान का इस्तेमाल कीजिए, जिससे आप लोग अपने मोटापे को कम कर सकते हैं। तो गलत डाइटिंग से भी आप लोगों का मोटापा बढ़ने लगता है। बहुत बार ऐसा होता है कि लोग सिर्फ प्रोटीन फूड्स का इस्तेमाल करते हैं, आ, उनको बिल्कुल भी छोड़ देते हैं, जैसे कि कार्ब्स को बिल्कुल भी छोड़ देते हैं, तो ये गलत है। तो कार्ब्स भी ज़रूरी है और प्रोटीन भी ज़रूरी है। तेरहवें नंबर पे आता है टेस्टोस्टेरोन पुरुषों में और एस्ट्रोजन महिलाओं में कम होने की वजह से भी मोटापा बढ़ने लगता है। इस पे वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा कि टेस्टोस्टेरोन पुरुषों में ताकत देने वाला होता है, एस्ट्रोजन महिलाओं के लिए ज़रूरी होता है। तो बहुत ज़रूरी है हार्मोन्स को भी समझना। अगर आप लोगों ने हार्मोन्स को नहीं समझा है तो आप लोगों की गलती है। टेस्टोस्टेरोन नहीं रहा तो मोटापा बढ़ने लगेगा। तो अगर आप लोग टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाना चाहते हैं तो कुछ ऐसे फूड्स हैं जिनको आप लोगों को खाने चाहिए। धन्यवाद।